स्वागत आपका अपने यूटूब चैनल प्रदोस्तों इस यूडियो में मैं आपको करवाने वाला हूँ AWTPO की जो आपकी कल शेकिंड सीवट हुई थी 28 तारीक को ठीक है इसके science कोशन देखने वाले हैं टोटल 15 कोशन मुझे मिल चुके हैं तुन सारों के answer में आपको एक एक करके यहाँ पर बताने वाला हूँ आपको कमेंट के अंदर बताना है कि आपके इन 15 में से कितने कोशन यहाँ पर राइट होए हैं चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स कोशन आपका था कि electronic conductance जो होता है आपका वो किस पर depend नहीं करता है ठीक है तो यह आपका किस पर depend नहीं करेगा pressure पर pressure आपका option के अंदर था तो pressure आपका यहाँ पर बिल्कुल right जवाब यहाँ पर रहेगा ठीक है नेश कोशन आपका speed conversion का था किलोमीटर परती घंटा के अंदर आपको speed convert करनी थी तो उस question का answer होगा आपका 18 18 आपने किया है तो बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर रहेगा next है नोर एंथी ड्रोन जो होती है उसके अंदर किस का आपका mixture होता है तो इसके अंदर होता है आपका synthetic progesterone और estrogen ठीक है इन दोनों से मिलकर आपका बनता है non-anthidrone जो कि आपकी anti-fertilated drug रहेगी next bioethynol जो आपकी soap के अंदर add ही जाती है क्या properties होती है इसके अंदर तो यह होती है आपकी antiseptic next statement आपको बतानी थी soap के regarding ठीक है तो उसके अंदर आपका correct यहाँ पर बतानी थी कौन सी statement आपकी right रहेगी तो उसके अंदर option के अंदर था glycerol को as a drying agent के रूप में add किया जाता है कि इसके अंदर soap के अंदर तो यह आपकी right statement यहाँ पर रहेगी next resistivity का आपसे dimension पूछा गया था तो इसका होता है ml3 t-3 और a-2 आपने किया है तो बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर रहने वाला है एक question आपको पूछ रखा था कि ranitridine जब आपकी आई थी तो उससे पहले जो आपकी popular drug थी वो कौन सी थी यहाँ पर anti-acid के अंदर तो यह थी आपकी symmetridine अगर आपने symmetridine किया है तो बिल्कुल सही जवाब रहेगा next rather ford का scattering experiment पूछ रखा था चार statement आपको दे रखी थी चारों में से तीन statement आपकी यह थी ठीक है और इस question के अंदर आपको incorrect statement यहाँ पर बतानी थी तो यह जो statement आपकी caution के अंदर दे रखी थी यह तीनों आपकी राइड थी और जो चोथी आपकी बच गई है इसके अलावा वो आपकी incorrect statement रहेगी कुछ इस टाइप से ही था most of the जो आपके most of the alpha particles deflected ऐसे करके कुछ था तो आपको कुछ ऐसे गलत हो जाएगा ठीक है तो वो ही statement आपकी गलत होगी बाकि आपकी तीनों यहाँ पर सही रहेंगी 180 degree पर जो आपके alpha particle होते हों deflect करते हैं और bounce back आपके कर जाते हैं ठीक है तो तीन statement आपकी बिल्कुल right रहेंगी चोथी statement जो आपकी बच गई है वो बिल्कुल यहाँ पर गलत रहेंगी next question पूछ रखा था जो आपका word magnet है यह किस से drive किया जाता है किया गया है तो option के अंदर था magnesia है ना भाई magnesia था आपका option के अंदर तो magnesia आपका बिल्कुल right रहेंगा यहाँ ठीक है magnetite था तो magnesia आपका right रहेंगा अगर magnesia था तो magnesia right रहेंगा अगर option ने आपका magnesia था अगर manitite नहीं था तो magnesia आपका बिल्कुल सही रहेंगा magnesia इसका बिल्कुल सही आपका जवाब रहेंगा next base क्या होता है आपका fundamental quantities का तो आपको मैंने बताया था analysis के अंदर साथ आपकी fundamental units होती हैं तो base आपका रहेंगा साथ next question आपका पूछ रहा था photo electric effect जो था आपका किसके दोवारा आपका discover किया गया था तो photo electric effect आपका discover हुआ था किसके दोवारा Albert Einstein के दोवारा Albert Einstein ने आपका photo electric effect दिया था 1905 के अंदर बिल्कुल सही जवाब रहेगा Albert Einstein next principia of mathematical यहाँ पर पुछी थी Newton's की बुक कुन सी आपकी principia of फिर blank दे रखा था option के अंदर आपका mathematical था ठीक है तो आपका mathematical आपको बिल्कुल सही रहेगा next next question पूछ रखा था standard electrode potential से जब आपका half cell unity हो जाता है तो उस electrode potential को क्या बोलते हैं तो उसको बोलते हैं standard electrode potentially मैंने आपको electrochemistry में भी करवाया था next carnot cycle आपकी कौन से law of thermodynamics के उपर base है heat engine और carnot cycle तो यह आपकी second law of thermodynamics के उपर based option sorry आपका second law of thermodynamics option में जो था वो बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर रहेगा next incorrect statement आपको बतानी थी ठीक है दो statement आपकी बिल्कुल same as it is दे रखे थी लेकिन उसमें एक में दे रखा था कि current जो है वो vector law of addition को follow नहीं करता है एक में बोल रखा था vector law को follow करता है ठीक है तो जो current होता है आपका वो follow नहीं करता है vector law of addition को यह statement आपकी सही है लेकिन आपसे पूझ रखा था incorrect statement तो incorrect रहेगी जो आपका current है वो vector law addition को follow करता है वो आपी गलस statement आपकी रहेगी वो answer आपका बिल्कुल right रहेगा ठीक है current जो होता है यह आपका vector law of addition को follow नहीं करता है यह सही statement है आपसे incorrect पूझ रखी दी तो आएगा answer आपका current जो है वो follow करता है vector law of addition को वो answer आपका right यहाँ पर रहेगा तो 15 question मुझे मिल चुके हैं यहाँ पर अगर आपके first और third shift के अंदर exam थे तो आप अगर answer जाना चाहते हैं तो आप telegram पर message कर सकते हैं telegram number आप सभी को हमारा पता है